देश में पिछले कुछ सालों से महंगाई और बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, जबकि bjp ने सत्ता में आने से पहले बड़े बड़े वादे किए थे और आज विपक्ष उन्हीं वादों पर सरकार को घेरता है। विपक्ष का आरोप है कि सरकार के वादे जुमला साबित हुए हैं, जिसके चलते सरकार घिरी हुई है और सड़क से संसद तक हर जगह विपक्ष की आवाज दबाने की कोशिश कर रही है। लेकिन विपक्ष भी हार मानने को राजी नहीं है और लगातार सरकार पर हमलावर है। तो अब किस मुद्दे पर घिरी मोदी सरकार, देखिए खास रिपोर्ट। संसद में विपक्ष की आवाज सुनी नहीं जा रही, सांसदों को निलंबित किया जा रहा है। सड़क पर प्रदर्शन करने पर कांग्रेस नेता पुलिस की बदसलूकी का शिकार हो रहे हैं। कई वीडियो सामने आए जिसमें कांग्रेस नेताओं के साथ दिल्ली पुलिस की बर्बरता देखी जा सकती है। यानी संसद से सड़क तक हर जगह सिर्फ विपक्ष को डराया और दबाया जा रहा है और आम जनता के मुद्दों को उठाने नहीं दिया जा रहा है। लेकिन देश की मुख्य विपक्षी पार्टी ठान चुकी है कि वो डरेगी नहीं, ना ही चुप बैठेगी। और उसी कड़ी में कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi का सरकार पर हमला लगातार जारी है और उसके लिए Rahul Gandhi ने सहारा लिया है Social Media का और TWITTER के जरिए वो लगातार आम जनता के मुद्दे उठा रहे हैं और मोदी सरकार को घेर रहे हैं। Rahul Gandhi ने ट्वीट कर कहा, 22 करोड़ युवा 8 सालों में सरकारी नौकरियों के लिए कतार में लगे, नौकरी मिली सात लाख बाईस हजार को, यानी एक हजार में से सिर्फ तीन को। बेरोजगारी पर सवाल पूछने पर राजा को गुस्सा आता है। सच तो ये है, रोजगार देना इनके बस की बात नहीं। युवा देश का एसेट है, भाजपा उन्हें लायबिलिटी दिखा रही है। Rahul Gandhi लंबे समय से बेरोजगारी और महंगाई का मुद्दा उठा रहे हैं और आज फिर उन्होंने अपने ट्वीट के जरिए सरकार से सवाल किया है। बता दें कि इससे पहले Rahul Gandhi इन्हीं मुद्दों को सरकार तक पहुंचाने के लिए 26 जुलाई को विजय चौक पर धरने पर बैठ गए थे, जिसके बाद पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया था। लेकिन Rahul Gandhi के तेवर नरम नहीं पड़े हैं और उनकी आवाज दबाने की लाख कोशिशों के बाद भी सरकार पर उनका हमला जारी है। dblive ki report.